Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class8 English की बुक का chapter 1 की summary, the best Christmas present in the world. इस चैप्टर की हम लोग देखेंगे summary. तो देखिए, अ, ये जो चैप्टर है, स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन देखते हैं। ये स्टोरी है the best Christmas present in the world has beautifully depicted the moral lesson. एक मॉरल हमें देता है कि भाई ये जो लड़ाई झगड़े हैं ना, इससे कुछ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ दुख ही आता है, ह्यूमिलिएशन आती है, हर कोई दुखी हो जाता है, परिवार टूटते हैं और कुछ नहीं होता इससे ज़्यादा। And humiliation around the world, one should follow the path of peace, this would be the best Christmas present. तो हर किसी को शांति के पथ पर, शांति के रास्ते पर चलना चाहिए, यही Best Christmas present होता है। तो बेसिकली तीन करेक्टर्स हैं इस चैप्टर में। एक है Jim Macpherson, was the captain of his regiment during World War One in 1914। तो जिम, ठीक है, जिम मैकफर्सन कैप्टन होता है वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर। कॉनी मैकफर्सन जिम की होती है wife. She is mentally stressed wife suffering from the pain of separation. क्योंकि जिम की मौत हो गई होती है तो उसकी जो वाइफ कॉनी होती है वो अपने हस्बैंड को बहुत ज़्यादा मिस कर रही होती है, काफ़ी ज़्यादा एज हो गई होती है, काफ़ी थोड़ा मतलब पागल टाइप की वो हो गई होती है, मतलब मेंटली रिटार्ड हो गई होती है। Hans Wolf was the captain of German troop, he was from the, uh, Dusseldorf. तो ये जो होता है कैप्टन होता है जर्मन ट्रूप का, इसके बारे में ज़्यादा नहीं है चैप्टर में। हैंस वुल्फ जो है वो जर्मन आर्मी का कैप्टन होता है और जो जिम है वो कैप्टन होता है ब्रिटिश आर्मी का, और कॉनी इसकी वाइफ होती है जिम की। और ये नरेटर कहानी हमें बता रहे हैं। तो चैप्टर का explanation है, author found a roll top desk in a, देखिए इस टाइप की होती है रोल टॉप डेस्क जिसमें ऐसे ड्रॉर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर पिक्चर है रोल टॉप डेस्क की। तो ऑथर को रोल टॉप डेस्क मिलती है जंक शॉप में, यानी कि कबाड़ की शॉप में, उसको कबाड़ की दुकान पे एक टेबल मिलती है, काफ़ी ख़राब कंडीशन में होती है, सस्ती होती है, इसलिए जो राइटर है वो सोचता है कि मैं इसे ठीक कर लूँगा और उसको ख़रीद करके घर ले आता है। वो उस पर काम वाम करना ठीक शुरू करता है और उसके ड्रॉर्स को खींच करके देखता है, पुल करके देखता है ड्रॉर्स को, तो उसको एक काफ़ी मतलब ड्रॉर जो होती है ना वो ख़राब हो गई होती है, जल भी चुकी होती है, पानी की वजह से भी वो ख़राब हो चुकी होती है, बट फिर भी राइटर के पास ज़्यादा पैसे नहीं होते इसलिए वो उसको ख़रीद लेता है। तो ड्रॉर खोल खोल के देख रहा होता है। जब वो एक ड्रॉर ओपन करता है ना तो उसमें एक सीक्रेट सी स्पेस होती है, एक, अ, अलग सी जगह होती है जिसमें एक छोटा सा टिन का बॉक्स रखा होता है। उस बॉक्स में जो है एक लेटर मिलता है और उस लेटर पे जो डेट होती है वो डेट होती है 25 जनवरी 1915। To be buried with me when the time comes. तो उसमें लिखा होता है उस लेटर पे कि भाई जब भी मतलब समय आए तो ये लेटर मेरे साथ ही दबा दिया जाए। Inside there was an envelope with the address. उसके अंदर एक लिफाफा होता है जिसमें एड्रेस होता है Mrs Jim Macpherson, 12 Cooper Beeches, Bridport. The date was 26 दिसंबर 1914। तो 26 दिसंबर 1914 को ये लेटर भेजा गया था और मैक-, मिस मैकफर्सन को ये मतलब भेजा गया था।
तो ये जो लेटर था वो किसने लिखा था? ये लेटर लिखा था जिम ने। जिम ने लेटर लिखा था और वो लेटर लिखा था अपनी वाइफ कॉनी के लिए। और कई सालों बाद, सत्तर अस्सी साल मतलब काफ़ी समय बाद जो ऑथर हैं उसको ये लेटर मिलता है, क्योंकि ऑथर एक टेबल खरीदता है, उस टेबल में उसे लेटर मिलता है रखा हुआ। ऑथर वो लेटर पढ़ता है और सोचता है कि जो ये ओनर है, मतलब जिसकी भी डेस्क पहले रही होगी, उसने ही इस लेटर को यहाँ पर रख दिया होगा। और ये लेटर लिखा था जिम मैकफरसन ने, जो वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर आर्मी में कैप्टन था। His name was Jim McPherson, he had written his let, ये वाला जो लेटर है उसने अपनी वाइफ कॉनी के लिए लिखा था। जब वो लेटर पढ़ रहा था नरेटर, तब उसे पता लगा एक सरप्राइजिंग इवेंट कि भाई बैटल फील्ड में क्रिसमस के दिन क्या हुआ था। जो इंग्लिश आर्मी, बैटल फील्ड यानी कि जंग के मैदान में इंग्लिश आर्मी जो अंग्रेज़ों की थी और जर्मन आर्मी जो कि जर्मनी से आई हुई थी, ये लोग क्या करते हैं, क्रिसमस का दिन होता है, दोनों ही क्रिश्चियन होते हैं, तो कहते हैं कि भाई आज हम लोग जो हैं वो लड़ते नहीं हैं। वो क्या करते हैं, जर्मन आर्मी वाले वाइट कलर का फ्लैग फहरा देते हैं। और एनिमी साइड से भी पहले तो अंग्रेज़ों को लग रहा होता है, इंग्लिश आर्मी को लग रहा होता है कि जर्मन आर्मी कुछ मतलब घपला कर रही है और हमें भटकाने की कोशिश कर रही है, बट फाइनली उनको समझ में आता है कि नहीं, बस ये लोग चाहते हैं कि आज क्रिसमस वाले दिन हमारा इतना अच्छा त्यौहार है, इस दिन हम लड़ाई ना करें। और फिर दोनों के दोनों सोल्जर्स जो हैं, पहले तो जर्मन आर्मी वाले जब झंडा फहराते हैं वाइट कलर का, यहाँ पे येलो, सॉरी मैंने येलो बना दिया है, बट वाइट आप समझ लो, वाइट झंडा होता है शांति का प्रतीक। तो जर्मन आर्मी कहते हैं कि आज 25 जनवरी के दिन आज क्रिसमस है, आज हम नहीं लड़ेंगे। इंग्लिश आर्मी वाली सोचते हैं कि भाई ये ट्रिक है, बट फाइनली वो ट्रिक नहीं होती है। और फिर एक दूसरे से लोग बात करते हैं और एक फुटबॉल का गेम भी खेलते हैं। जर्मन ऑफिसर और इंग्लिश ऑफिसर एक दूसरे से फिर मिलते हैं, यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे को आपस में इंट्रोड्यूस करते हैं। जर्मन ऑफिसर कहते हैं कि he is from Dusseldorf and he played cello in the orchestra. तो फिर जो जर्मन सोल्जर होता है वो कहता है, जो जर्मन कैप्टन होता है कि वो जर्मनी में डसलडॉर्फ की जगह से है और वो चेलो जो है खेला बजाया करता था, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो बजाता था ऑर्केस्ट्रा में। He gave his name as Hans Wolf, तो वो अपना नाम बताता है कि मेरा नाम है हैंस वुल्फ। हैंस वुल्फ कौन होता है? जर्मन आर्मी का कैप्टन होता है हैंस वुल्फ। फिर जो मैकफरसन होता है जो कि ब्रिटिश आर्मी का होता है वो भी अपने बारे में बताता है कि मैं डॉर्सेट से हूँ, डॉर्सेट जो है वो ब्रिटेन में है और वहाँ पर मैं जो है एक स्कूल टीचर था पहले। इस तरीके से दोनों आर्मी कैप्टन एक दूसरे से बातचीत करते हैं, एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यूज में आ सकते हैं। हैंस वुल्फ कौन था? जर्मन आर्मी का कैप्टन। और ये जिम मैकफरसन था इधर वाली वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पर ब्रिटिश आर्मी का, और ये डॉर्सेट से था। Hans Wolf said he knew Dorset but he had never been to England. तो जो जर्मन आर्मी का आर्मी का कैप्टन हैंस वुल्फ होता है वो कहता है मैंने मुझे डॉर्सेट के बारे में पता है बट मैं कभी इंग्लैंड नहीं गया। He knew English and his favourite writer was Thomas Hardy. तो फिर जो ये हैंस वुल्फ होता है जर्मन आर्मी का कैप्टन, ये कहता है कि मैं इंग्लैंड तो कभी नहीं गया हूँ बट मुझे इंग्लिश आती है और जो थॉमस हार्डी है ना वो मेरा बहुत ही फेवरेट राइटर है, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। उनकी जो किताबें हैं far from the madding crowd, ये मुझे काफ़ी पसंद है। Far from the madding crowd इसको हैंस वुल्फ को काफ़ी पसंद होती है। Macpherson shared with Hans Wolf the Christmas cake his wife had sent for him. तो जो मैकफरसन है वो शेयर करता है हैंस वुल्फ के साथ क्रिसमस का केक जो उसकी वाइफ ने भेजा होता है। कौन शेयर करता है? जिम मैकफरसन। मैकफरसन जो कि इंग्लैंड का कैप्टन है वो जर्मन के कैप्टन के साथ क्रिसमस का केक शेयर करता है। तो वो उसकी वाइफ ने भेजा होता है मैकफरसन की। तो इस तरीके से क्रिसमस वाले दिन ये लोग बात करते हैं। जब वो कन्वर्जेशन कर रहे होते हैं, बातचीत करते हैं, तो हैंस वुल्फ जो होता है वो सजेस्ट करता है कि वर्ल्ड वॉर जो है हम लोगों को मतलब कुछ नहीं होता है, हम लोगों को एक फुटबॉल के मैच से ही ये वर्ल्ड वॉर को भी रिजॉल्व कर देना चाहिए। The soldiers from the rival camp smoked, laughed, drank and feasted, they played football also. तो सब लोग अच्छे से मतलब ड्रिंक करते हैं, हंसते हैं, एक दूसरे से मजाक करते हैं, खूब एंजॉय करते हैं, फीस्टेड यानी कि खाना वाना खाते हैं, और ये लोग जर्मन आर्मी और ब्रिटिश आर्मी आपस में फुटबॉल भी खेलते हैं। मैकफरसन लिखता है अपने लेटर में, he would treasure these movement of in his life. Macpherson ended the letter hoping that the war would end soon. Macpherson जो है वो ये भी होप करता है कि ये जो जंग है ये जल्दी ख़त्म हो जाए। Both armies longed for peace and was sure that they would be together again. तो फिर वो दोनों की दोनों जो आर्मी होती है वो ये चाहती है कि जो जंग है, ये जो वर्ल्ड वॉर चल रही है, ये जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाए और हमारे देश आपस में शांति कर लें और हम लोग सब अपने आराम से घरों में रह सकें और देशों में शांति बनी रहे। Author put the letter back into the envelope. Author जो है वो लेटर वापस में एनवेलप में रख देता है और ब्रिडपोर्ट के लिए रवाना हो जाता है। He meant to hand over the letter to Connie Mrs Macpherson. Connie was 101 year old, मतलब 101 साल की अब कॉनी हो चुकी होती हैं। तो राइटर सोचता है कि पता नहीं होंगी नहीं होंगी, बट वो ये डिटरमाइन करता है कि भाई ये लेटर जो है कॉनी के हस्बैंड का है, जिम ने कॉनी को भेजा है और हस्बैंड का लेटर कॉनी के पास ही होना चाहिए। Her house had caught fire. अब जो जब ऑथर कॉनी के कॉनी मैकफरसन के घर पहुंचता है तब उसको पता लगता है कि जो घर था उसमें आग लग गई थी, बस बट जो है कॉनी मैकफरसन उनको बचा लिया गया। She was in conservatory. अब उनको मतलब ऐसे जैसे नर्सिंग होम टाइप का होता है ना, वहाँ पर जो कॉनी मैकफरसन है वो अब रहती है उनके घर में, तो आग लग गई थी और उनके हस्बैंड की डेथ हो गई थी बैटल फील्ड में ही। The author found Mrs Macpherson sitting in a wheelchair. तो ऑथर को मिल गई मिसेस मैकफरसन, वो व्हील चेयर पे बैठी थी। She look up at the author but her eyes lit up when he called her Connie. तो एकदम से राइटर ने देखा इनकी तरफ और तो जो औरत थी जो कॉनी थी वो बूढ़ी हो गई थी काफ़ी ज़्यादा, वो देख नहीं रही थी। फिर एकदम से जब कॉनी बोला ना राइटर ने उनको, तो आंखें चमक गई इनकी, जो बूढ़ी औरत थी, जो कि कौन थी, मिसेस मैकफरसन थी। Narrator told her how he got the letter. Narrator ने बताया कि कैसे लेटर मिला उनको डेस्क वेक्स में मिला था, ये सब नरेटर ने इनको मैम को बताया, कॉनी मैकफरसन को। But she was not listening to him, she reached out and took his hand. तो बट ये उनकी बात ही नहीं सुन रही थी ऑथर की बिल्कुल भी, वो बस उठी और हाथ पकड़ा। Her eyes were filled with tear, she felt that her husband has come. तो मतलब एकदम से इन आंटी को ये लगा, जो ये कॉनी मैकफरसन थी, उन्हें लगा कि उनके हस्बैंड मैक, जो उनके हस्बैंड थे वो वापस आ गए हैं। She said that Jim had kept his promise, he had return on the eve of Christmas. तो एकदम से कॉनी ने कहा कि जिम ने अपना वादा निभा लिया और जिम ने कहा था कि वो क्रिसमस की शाम को वापस आ जाएगा और वो वापस आ गया। She made him sit beside her. और तो मतलब समझ रहे हैं आप क्या हो रहा है, जो कॉनी थी वो एक सौ एक साल की हो चुकी थी, उन्हें लगा कि उनके हस्बैंड वापस आ गए हैं, बट था कौन एक्चुअल में, ऑथर। ऑथर गए थे और कॉनी को लगा कि भाई मेरे हस्बैंड वापस आ गए हैं। She kissed his cheek, she talked long and lovingly to him. She said that she got the best Christmas present in the world. और कॉनी ने कहा कि मुझे दुनिया का Best Christmas प्रेजेंट जो है वो मिल गया है। क्यों? क्योंकि कॉनी को लगा कि क्रिसमस वाले दिन उनके हस्बैंड जिम मैकफर्सन उनके पास वापस आ गए हैं, बट एक्चुअल में वो कौन थे? एक्चुअल में तो वो राइटर थे। तो ये थी हमारे इस पूरे चैप्टर की SUMMARY. एक और बार अगर हम लोग रिवाइज़ करें तो यही है कि नरेटर को एक जंप, एक कबाड़ की दुकान पे एक वो मिलता है टेबल, उस टेबल में उन्हें एक लेटर मिलता है, वो लेटर पढ़ते हैं तो पता लगता है कि वो तो world war, first world war 1914 के टाइम का है, लिखा हुआ है। जिम मैकफर्सन ने अपनी वाइफ कॉनी को लिखा है और उस लेटर में बताया गया है कि किस तरीके से जंग के मैदान में क्रिसमस वाले दिन उन्होंने शांति करी और कैसे वो जर्मन आर्मी के साथ उन्होंने फुटबॉल खेला, उनके कैप्टन के साथ खाना वगैरह खाया। तो ये सारी की सारी चीज़ें थीं। और फिर उसके बाद बट जो है जिम की डेथ हो जाती है। उस लेटर में जिम ने लिखा था कि वो क्रिसमस तक घर आ जाएंगे, नेक्स्ट क्रिसमस तक, बट वो नहीं आ पाते हैं। एक्चुअल में जिम की डेथ हो जाती है बैटल फील्ड में। बट कॉनी जो है वो इंतज़ार कर रही होती है अपने हस्बैंड का। कॉनी 101 साल की हो गई होती हैं और जब ऑथर को वो लेटर मिलता है, वो कॉनी के पास वो लेटर वापस लेकर के जाता है, तब कॉनी को लगता है कि उनके हस्बैंड वापस आ गए हैं और कॉनी कहती है कि मेरे लिए ये Best Christmas प्रेजेंट है, क्योंकि उनको लगता है कि उनके हस्बैंड आ गए हैं। तो ये थी आ, ये चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर की SUMMARY थी। होपफुली आप लोग को पसंद आई होगी। अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करेगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you. Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे class8 English की बुक का chapter 1 the best Christmas present in the world के Ques/ans। इससे पहले हम लोग इसकी SUMMARY देख चुके हैं, चैप्टर भी हो चुका है, तो आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। अब देखते हैं पहला क्वेश्चन है कॉम्प्रिहेंशन चेक, तो चैप्टर के बीच में क्वेश्चंस होते हैं। What did the author find in a junk shop? तो जंक शॉप जो थी, यानी कि <clears throat> जंक शॉप होती है कबाड़ की दुकान या फिर पुराने सामान की दुकान, उसमें ऑथर को, ऑथर जो जिसने पूरा चैप्टर लिखा है, उसको जंक शॉप में क्या मिला था?
तो आंसर है the author found a roll top desk in a junk shop which was made of oak but it was in a very poor condition. तो ऑथर को एक रोल टॉप डेस्क मिली थी। रोल टॉप डेस्क मतलब इस तरीके से एक डेस्क होती है जिसमें ड्रॉर्स वगैरह होते हैं और वो ऊपर की तरफ भी उठ सकती है, है ना, मतलब काफ़ी सारा उसमें सामान रखने का स्पेस होता है, वो डेस्क होती है, एक टेबल आप समझ लो। वो ओक की बनी हुई थी, एक ओक ट्री होता है, ठंडे देशों में मिलता है, बट उसकी कंडीशन उस टेबल की काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, वो काफ़ी ज़्यादा पुरानी, बहुत पुरानी वो टेबल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did he find in a secret drawer. अब वो जो टेबल थी उसमें एक सीक्रेट ड्रॉर था, तो उसमें राइटर को क्या मिला? Do you think who had put it in there. तो उसमें एक सीक्रेट ड्रॉर था उस टेबल में, तो उसमें राइटर को क्या मिला और आपको क्या लगता है कि जो चीज़ राइटर को मिली थी वो वहाँ पर किसने रखी होगी? तो आंसर है he found a small black tin box in a secret drawer. तो सीक्रेट ड्रॉर मतलब अंदर की तरफ ड्रॉर था, उसमें एक टिन का बॉक्स मिला छोटा सा। There was an envelope inside that box. उस बॉक्स के अंदर एक लेटर लिखा रखा हुआ था। I think that the owner of the roll top desk had put it there. Obviously मतलब बहुत ही सीक्रेट सा ड्रॉर था, कुछ छुपा के रखा गया था, तो पहले जिसकी वो डेस्क होगी उसने ही उस लेटर को या फिर उस बॉक्स को उस टेबल में रखा होगा। नेक्स्ट है who had written the letter to whom and when. तो किसने वो लेटर लिखा था, किसको लिखा था और कब लिखा था? तो Captain Jim Macpherson had written the letter to his wife Connie on twenty six December 1914। World war के टाइम पर कैप्टन जिम मैकफर्सन ने लेटर लिखा था अपनी वाइफ कॉनी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did the letter written, what was the wonderful thing that had happened. तो लेटर क्यों लिखा गया था और ऐसी क्या अलग या फिर वंडरफुल चीज़ तब हुई थी? तो आंसर है the letter was written to describe a wonderful thing that happened with Jim on the day of Christmas. तो क्रिसमस पे एक, एक अनोखी सी चीज़ हुई थी। Even though there was a war, उस समय फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी, जंग चल रही थी, even though there was a war going on between two armies, British and the German, they played football and celebrated Christmas together. तो वॉर हो रही थी ब्रिटिश और जर्मन आर्मी के बीच में, बट क्योंकि क्रिसमस था, दोनों के दोनों देश क्रिश्चियंस हैं, तो 25 जनवरी सॉरी 25 दिसंबर यानी कि क्रिसमस का डे काफ़ी ऑस्पिशियस होता है, पवित्र दिन होता है उनका, तो उन्होंने सोचा कि आज हम लोग लड़ाई नहीं करेंगे, जंग नहीं करेंगे, और दोनों आर्मीज़ ने क्या किया था, फुटबॉल खेला था और क्रिसमस को सेलिब्रेट किया था। नेक्स्ट है <coughs> sorry, what jobs did Hans Wolf and Jim Macpherson have when they were not soldiers? तो वर्ल्ड वॉर के टाइम पर मतलब इतने ज़्यादा सैनिकों की ज़रूरत थी कि हर जो एडल्ट मेल था, चाहे वो पहले कोई भी काम कर रहा हो, हर किसी को आर्मी में भर्ती कर दिया गया था। तो हैंस वुल्फ और जिम मैकफर्सन जब वो आर्मी में नहीं थे उससे पहले वो लोग क्या काम किया करते थे? तो before joining the army Hans Wolf used to play the cello in an orchestra in Dusseldorf. तो डेसलडॉर्फ यानी कि जर्मनी में जो है, ये जो हैंस वुल्फ है ये जर्मन आर्मी का था, ये जर्मन आर्मी का कैप्टन था हैंस वुल्फ, और ये ऑर्केस्ट्रा में चेलो प्ले करता था, मतलब एक म्यूजिशियन था डशॉल्फ में, ठीक है।
और जिम मैकफर्सन जो था वो एक स्कूल टीचर था डॉर्सेट में, वेस्ट इंग्लैंड में। तो जिम मैकफर्सन जो है वो इंग्लैंड का था और वो स्कूल टीचर था। और हैंस वुल्फ जो है ऑर्केस्ट्रा में प्ले करता था, ऑर्केस्ट्रा मतलब म्यूजिक बैंड में, और ये जर्मनी का था, डसलडॉर्फ का। नेक्स्ट है, had Hans Wolf ever been to Dorset? क्या जो हैंस वुल्फ था वो कभी डॉर्सेट आया था? डॉर्सेट कहाँ पर है? डॉर्सेट है इंग्लैंड में, ठीक है। और हैंस वुल्फ कहाँ का था? ये था जर्मनी का। तो क्या वो कभी डॉर्सेट आया था, इंग्लैंड आया था क्या कभी Hans Wolf? Why did he say he knew it? तो अगर वो कभी नहीं आया था तो फिर उसने ऐसा क्यों कहा कि उसे डॉर्सेट के बारे में पता है? तो देखो, no Hans Wolf had never been to Dorset. He had learned all he knew of England from school and from reading books in English. His favourite writer was Thomas Hardy and his favourite book was Far from the Madding Crowd. तो वो डॉर्सेट तो कभी नहीं गया था हैंस वुल्फ, बट उसने अपने स्कूल में इंग्लिश पढ़ी थी और इंग्लिश की काफ़ी सारी उसने नॉवेल्स वगैरह पढ़ी थी। थॉमस हार्डी की जो किताब है Far from the Madding Crowd, वो उसकी फेवरेट थी। किसकी? हैंस वुल्फ की। तो उसने किताबों से पढ़ करके उसको एरिया के बारे में जानकारी थी इंग्लैंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think Jim Macpherson came back from the war, how do you know this? तो आपको क्या लगता है कि जिम मैकफर्सन वापस आ गया था वॉर से, और आपको जो भी लगता है वो क्यों लगता है? इसका आंसर है no, I don't think Jim Macpherson came back home from the war. मतलब लड़ाई में, जंग में शायद जिम मैकफर्सन मारा गया था और वो कभी घर अपने वापस नहीं आया था। This might be reason why his wife preserved his last letter and on the top of it wrote a note in shaky handwriting. Jim's last letter received January 25, 1915, to be buried with me when the time comes. तो उसने मतलब नहीं आया होगा उसका हस्बैंड कभी, क्योंकि उसने, उसकी वाइफ ने खुद ही मतलब लेटर पे, वाइफ कॉनी, कॉनी ने लिखा हुआ था कि ये लेटर मेरे को मिला 25 जनवरी 1915 को और ये लेटर जो है मेरे साथ बरी किया जाए, दफनाया जाए, क्योंकि क्रिश्चियंस में जब डेथ हो जा-, होती है तो लोगों को दफनाते हैं ना। तो कॉनी ने, अ, ये मतलब उस लेटर पे लिख दिया था कि जब मेरी मौत हो मुझे दफनाया जाए तो ये लेटर भी मेरे साथ दफना दिया जाए, इस तरीके से कॉनी ने लिख दिया था उस लेटर पे। तो इसलिए समझ में आता है कि जिम कभी वापस नहीं आया था। नेक्स्ट है, why did the author, author go to Bridport? तो ऑथर ब्रिडपोर्ट क्यों गया था? तो आंसर है, author went to Bridport to meet Connie Macpherson and return her the letter that was written by her husband and Jim Macpherson. तो ऑथर जो है वो ब्रिडपोर्ट गया था कॉनी से मिलने के लिए, कॉनी मैकफर्सन से मिलने के लिए, क्योंकि ऑथर को, अ, वो लेटर मिल गया था ना, वो लेटर मिला था तो वो लेटर कॉनी को वापस करने गया था, क्योंकि वो लेटर उसके हस्बैंड जिम मैकफर्सन का था। और उसको मतलब लिखा भी था कि जब कॉनी ने कि जब मेरी डेथ हो तो लेटर मेरे साथ दफना दिया जाए, तो इसलिए राइटर उसको वापस करने गया था। राइटर ऑथर एक ही होता है। How old was Mrs Macpherson now, where was she? तो अब जब ऑथर पहुंचा था मिस मैकफर्सन के पास, तब मिस मैकफर्सन की एज कितनी थी और वो कहाँ पर थी? तो आंसर है देखो, Miss Macpherson was a hundred and one, एक सौ एक साल की हो गई थी वो, hundred and one year old. She was in a nursing home named Burlington House. तो नर्सिंग होम मतलब हॉस्पिटल में थी, बर्लिंगटन हाउस के नाम के, और वहाँ पर ही अब वो हॉस्पिटल में ही थी, वो 101 साल की हो गई थी। नेक्स्ट है, Who did Connie MacPherson think her visitor was? Connie को क्या लगा कि कौन उससे मिलने आया है? तो Connie MacPherson thought that the visitor was her husband Jim MacPherson. तो कॉनी को लगा कि मेरा हस्बैंड मेरे पास अब वापस आ गया है मेरे से मिलने के लिए, जब ऑथर पहुंचा था लेटर लेकर के। Which sentence in the text shows that the visitor did not try to hide his identity? तो मतलब कॉनी ने तो समझा कि उसका हस्बैंड आ गया है, बट हमें कैसे पता लगता है कि जो ऑथर है उसने मतलब अपनी आइडेंटिटी को छुपाने की कोशिश नहीं की थी? कैसे पता लगा? तो sentence which shows that, uh, visitor did not try to hide his identity is I explained about the desk, about how I found it, but I don't think she was listening. तो मतलब बता दिया था ऑथर ने तो पूरा कि डेस्क थी और डेस्क में सीक्रेट ड्रॉर था, लेटर मिला है, बट कॉनी तो ध्यान ही नहीं दे रही थी, उसको तो ये लगा था कि उसका हस्बैंड वापस आ गया है। अब चैप्टर के एंड के क्वेश्चंस हैं। For how long do you think Connie had kept Jim's letter? Give reasons for your answer. आपको क्या लगता है कि कॉनी ने कब तक उस लेटर को अपने पास संभाल के रखा होगा, और अपने जो आंसर दे रहे हैं उसका रीज़न भी दीजिएगा। तो Connie had kept Jim's letter for a very long time, as she told the author that she used to read his letter every day while hoping for him to return someday. तो कॉनी ने बहुत लंबे समय तक वो लेटर संभाल के रखा था कि क्योंकि मतलब वो बताती है ऑथर को कि वो रोज़ इस लेटर को पढ़ती थी और होप करती थी कि एक दिन उसका पति वापस आ जाएगा। नेक्स्ट है, why do you think the desk had been sold and when? आपको क्या लगता है कि जो डेस्क है उसको कब बेचा गया था और क्यों? तो देखो, I think the desk had been sold after Connie's house house caught fire. तो कॉनी का हाउस में ना मतलब फायर हो गई थी, मतलब जल गया था उसका घर। Everything got burned and even the desk was also in a bad condition when the author bought it. तो सब कुछ जल गया था और फिर जो डेस्क थी वो भी काफ़ी मतलब ख़राब सी हो गई थी, और बट वो सीक्रेट डोर में थी और टिन के बॉक्स में थी, तो लेटर बच गया था। Uh, why do Jim and Hans think that games और sports are good ways of resolving conflict? Do you agree? तो जिम और हैंस को क्यों लगता था? जिम और हैंस कौन थे? कैप्टन्स थे, है ना, जिम मैकफर्सन और हैंस वुल्फ। तो इनको क्यों लगता था कि भाई ये लड़ाई करने से, जंग करने से अच्छा तो हमें एक टूर्नामेंट कर लेना चाहिए, स्पोर्ट्स अच्छा तरीका है, अ, दुश्मनियाँ निपटाने का एज़ कंपेयर टू जंग के। तो देखो इसका आंसर है, Jim and Hans thought that games और sports were good ways of resolving conflict because unlike wars no one dies in games. क्योंकि जंगों में तो लोगों की मौत हो जाती है, बट जब गेम्स होता है तो कोई मरता नहीं है। They hope that the war would end soon, both the armies longed for peace. तो वो चाहते थे कि जल्दी से जंग ख़त्म हो जाए और सब शांति में हो जाए। तो हाँ, yes I do agree that sports are a good way of resolving conflict among countries without causing any harm to any individual. तो स्पोर्ट्स से ही अगर दिक्कतें सॉल्व हो जाएँ तो कोई हार्म नहीं पहुँचेगा किसी की लाइफ को, कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि देखिए ना, जंग होती है तो घर के घर उजड़ जाते हैं और बहुत लोगों की मौत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think the soldiers of the two armies are like each other और different from each other? Find evidence from the story to support your answer. आपको क्या लगता है जो सोल्जर्स हैं दोनों आर्मी के वो एक दूसरे के जैसे हैं या एक दूसरे से अलग हैं? तो चैप्टर के थ्रू आप बताइए। तो आंसर है soldiers of the two armies were similar to each other. We can say this because they are friendly with each other, they ate food together, they played football match and also celebrated Christmas together. Both the armies agreed that there should be peace among countries. तो हाँ, एक जैसे थे। Christmas वाले दिन वो सब खाना खाते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, फुटबॉल का मैच भी खेलते हैं, तो आ, साथ में Christmas सेलिब्रेट करते हैं और दोनों के दोनों चाहते हैं कि हर मतलब अमन शांति आ जाए और जंग बंद हो जाए। तो एक जैसे थे। नेक्स्ट है mention the various ways in which British and German soldiers become friends and find things in common at Christmas. तो किस तरीके से ब्रिटिश और जर्मन सोल्जर्स एक दूसरे से मतलब मिलते हैं Christmas वाले दिन और उस दिन लड़ाई रोकते हैं, तो क्या कॉमन चीज़ें उनमें आ गई थी फिर। तो British and German soldiers were opponents to each other fighting in a war, एक दूसरे के विरोध में थे, लड़ रहे थे। However on day of Christmas German soldiers started waving hands at the British soldiers. तो Christmas वाले दिन वो झंडे मतलब पीस वाला और हाथ फहराने लगे कि भाई हम आज के लिए ये जंग रोकना चाहते हैं। At first British soldiers thought that it was a trick to deceive them, but soon they realised it was not. तो स्टार्टिंग में तो लगा कि ब्रिटिश सोल्जर्स को कि ये जो जर्मन सोल्जर्स हैं वो हमारे साथ ऐसे ही कुछ ड्रामे कर रहे हैं और हमें फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, बट एकदम फिर उनको समझ आया कि नहीं, ये सच में ही आज के लिए चाहते हैं कि Christmas वाले दिन हम ना लड़ें। They shared festive spirit, both hated wars and hoped for peaceful end. तो उन लोगों ने मतलब खाना खाया, एंजॉय किया, डांस किया, गेम भी खेला, फुटबॉल मैच हुआ उनके बीच में। तो दोनों के दोनों आर्मीज़ को जंग लड़ने में कोई इंटरेस्ट नहीं था, नहीं चाहते थे, लोग नहीं चाहते थे, बट देश के जो लीडर्स हैं वो लड़वा देते हैं लोगों को, है ना। जंग नहीं चाहते थे और सब चाहते थे कि शांति आ जाए, सोल्जर्स जो भी वहाँ पर थे। नेक्स्ट है what is Connie's Christmas present, why is it the best Christmas present in the world. तो कॉनी का Christmas प्रेजेंट क्या था और ये दुनिया का Best Christmas प्रेजेंट कैसे था? तो on the day of Christmas the author went to Connie to deliver her husband's letter to her. Christmas के दिन ही एक्चुअल में जो है ऑथर जाता है कॉनी के पास और उसके हस्बैंड का लेटर उसको देता है। She mistook author to be her husband. ऐसा लगता है कॉनी को कि उसका हस्बैंड वापस आ गया है। Her eyes were filled with tears and said it was the best Christmas present in the world. और मतलब रोने लगती है, एक सौ एक साल की होती है, हो गई होती है, तो ज़्यादा उनका है ना याद वाद तो होगा नहीं कुछ इतना, बट उनको लगता है उनका हस्बैंड वापस आ गया और वो बोलती है ये दुनिया का Best Christmas प्रेजेंट है। It is because of the letter her husband had mentioned that he would return by Christmas time next year. क्योंकि लेटर में लिखा होता है उसके हस्बैंड ने, जिम ने, कि मैं Christmas तक अगले साल वापस आ जाऊंगा। तो Christmas वाले दिन ही ऑथर जाता है कॉनी के पास वो लेटर लेकर के, तो कॉनी को लगता है कि उसका हस्बैंड वापस आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है do you think the title of the story is suitable, for it. Can you think of any other title? तो क्या आपको लगता है कि टाइटल सूटेबल है? भाई बिल्कुल सूटेबल है, बड़ा बढ़िया टाइटल है। The title Best Christmas Present in the World is suitable here as the old lady had waited for her husband for a very long time. बहुत लंबे समय से वो अपने हस्बैंड का इंतजार कर रही थी। He was to return on Christmas Day and therefore when the author visited her to return the letter written by her husband, she mistook him to be her husband. However, she was wrong but, uh, also was genuinely happy. तो उनको लगा कॉनी को कि मेरे हस्बैंड वापस आ गए हैं इतने सालों बाद, बट मिस्टुक किया उन्होंने क्योंकि वो तो ऑथर थे, उनके हस्बैंड तो थे नहीं, बट स्टिल वो बहुत खुश थी, उनको यही लग रहा था कि उनके हस्बैंड वापस आ गए हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन आंसर्स थे, काफ़ी इमोशनल, काफ़ी प्यारा सा ये चैप्टर है। होपफुली आपको पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए।